किसान भाइयों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। इस वीडियो में हम बात करेंगे अफीम की फसल में ज़्यादा पीलापन आ रहा है, अफीम के पौधे की ग्रोथ नहीं हो पा रही है, जड़ें उगती हैं, बिल्कुल पत्तों में पीलापन देखने को मिल रहा है। जैसे कि आप दिन में 12 बजे अफीम को देखते हैं, उसमें काफ़ी ज़्यादा पीलापन देखने को देखने को मिलता है। अगर वहीं अफीम आप सुबह जल्दी सात से आठ बजे देखते हैं तो वो उसकी बूंदों के कारण उसमें पीलापन दिखाई नहीं देता है। जबकि ऑलरेडी अफीम की फसल में ज़्यादा पीलापन हो रहा है, अफीम के पत्ते सूख रहे हैं, अफीम की फसल में ब्लाइट की समस्या आ रही है। तो ऐसी कुछ समस्याओं के निवारण के लिए मैं इस वीडियो में कुछ ये चार दवाइयों के बारे में जानकारी देने वाला हूँ। तो दोस्तों आप हमारा वीडियो शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक किसान साथियों के साथ शेयर भी जरूर करें। जैसा कि दोस्तों आप हमारे वीडियो में देख पा रहे हो, हम आपको इस वीडियो में डुपोंट कंपनी की इक्वेशन प्रो और विलीवुड कंपनी का लियो पेंट और गोदरेज डबल और कोरोमंडल की फेंटाक प्लस के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं इक्वेशन प्रो के बारे में। दोस्तों इक्वेशन प्रो डुपोंट कंपनी की आती है। इसके अंदर दो टेक्निकलों का कॉम्बिनेशन होता है, जो कि यह काफ़ी पावरफुल फंगिसाइड मानी गई है। इक्वेशन प्रो का जैसे ही आपके अफीम की फसल पर स्प्रे होता है तो आपके अफीम की फसल में पीलापन दूर होता है। थोड़ी अर्ली ब्लाइट और लेट ब्लाइट की समस्या भी यह पूर्णतः कंट्रोल कर लेती है। जैसे कि आपके अफीम की फसल में छोटे छोटे काले काले धब्बे हो रहे हैं या पत्तों पर पीलापन की समस्या देखने को मिल रही है या पत्तों के नीचे भी ब्लाइट जैसी समस्या देखने को मिल रही है, आपको फंगस दिखाई दे रही है, तो उसके निवारण के लिए आप इक्वेशन प्रो का प्रयोग कर सकते हैं। आप 15 लीटर पानी में इक्वेशन प्रो का डोज 20 एम एल रखना चाहिए। इसके साथ ही अगर आपके अफीम की फसल में मच्छर, मोइला और काले मच्छर, हरे मच्छर जैसे कुछ भी कीटनाशक कीटों का असर दिखाई दे रहा है तो उसके लिए आप कीटनाशक का प्रयोग कर सकते हैं। कीटनाशक के रूप में आप इमिडाक्लोप्रिड का प्रयोग कर सकते हैं, जो कि हम आपको बिलीवुड कंपनी का बता रहे हैं। इसके आगे हमारा आता है गोदरेज कंपनी का डबल। दोस्तों डबल के अंदर होमोबोरोसिनोलाइट वाला टेक्निकल पाया जाता है, जो कि कॉपर काफ़ी पावरफुल टेक्निकल है और फूलों वाले स्टेज पर और फलों वाले स्टेज पर डबल का बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। ये फूलों की संख्या बढ़ाता है, साथ होमोबोरोसिनोलाइट होने के कारण यह डोडे को बड़ा और मजबूतीदार भी बनाता है, इसलिए आप इसका प्रयोग भी अपनी अफीम की फसल में करना चाहिए। इसके साथ ही अंतिम हम बता रहे कोरोमंडल कंपनी की फेंटाक प्लस। दोस्तों फेंटाक प्लस कोरोमंडल कंपनी की आती है, जिसके अंदर एमिनो एसिड और विटामिन का कॉम्बिनेशन पाया जाता है। दोस्तों इसका प्रयोग करते हैं तो अफीम की फ़सल में हरापन की जो पीलापन की समस्या है वो दूर हो जाती है, हरापन देखने को मिलता है। इसके साथ ही अफीम की फ़सल में जो पौधे की ग्रोथ नहीं हो रही है, पौधे की ग्रोथ हो जाती है, अफीम में एकदम हरा हरा कलर दिखने लग जाता है। तो आप अपनी अफीम की फ़सल में इन फेंटाक प्लस दवाई का प्रयोग ज़रूर कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपके अफीम की फ़सल में पीलापन आ रहा है, लेट ब्लाइट आ रही है, अर्ली ब्लाइट आ रही है, पौधे में पीलापन की समस्या आ रही है, डोडे बड़े नहीं बन रहे हैं, फूल ज़्यादा नहीं आ रही है, पौधे की ग्रोथ नहीं हो पा रही है, तो आप इनका प्रयोग कर सकते हैं। कल ही मेरे को जैसे कि जो भवानी मंडी झालावाड़ की तरफ़ से फ़ोन आया था कि हमारे पौधे में बिल्कुल ही पीलापन आ रहा है, पौधे में उठान देखने को नहीं मिल रहा है, उसमें फूड नहीं आ रही है। तो वहाँ के लोग क्या करते हैं कि वहाँ के लोग जो डोज होते हैं वो डोज को कम डालते हैं, अफीम में दवाई डालने से डरते हैं। जैसे कि मैंने डबल और फेंटा का स्प्रे बताया है, इन फेंटा का ये चार टंकी का डोज है, यानी कि चार टंकी में ये सभी दवाइयाँ मिक्स करके आप स्प्रे कर सकते हैं। अफीम के ऊपर इसका कोई भी बुरा प्रभाव नहीं पड़ेगा। अफीम को स्प्रे करने का तरीका सबका अलग अलग होता है, इसमें सावधानी रखने योग्य बातें हैं। हाथ को ऊँचा रखना चाहिए, यानी कि दो तीन मिनट अफीम से हाथ ऊँचा होना चाहिए। इसके साथ ही अफीम में जो दवाई में टंकी जा रही है, टंकी को अच्छी तरह से धो लेना चाहिए, घोल प्लास्टिक की बाल्टी में बनाना चाहिए और आधी टंकी भरने के बाद ही घोल का डिब्बा टंकी में डालना चाहिए, उसके बाद ही स्प्रे करना चाहिए। ये कुछ सावधानियाँ हैं जो कि आपको अफीम की फ़सल में बरतनी चाहिए। उसके बाद आप स्प्रे करो, आपको अच्छा रिज़ल्ट देखने को मिलेगा। तो मेरी दुकान है श्री कृष्णा खाद बीज भंडार सिंगोली में, तो आप यहाँ से भी दवाइयाँ प्राप्त कर सकते हैं। मैं खुद आपको अगर पास में रहेंगे तो अफीम के पट्टे भी देखने आएँगे और आपको अफीम देख के ही दवाइयाँ मिलेगी। तो धन्यवाद किसान भाइयों, जय जवान जय किसान।